दोस्तों, आज मैं आपको ऐसी पावरफुल औषधि के बारे में बताने वाला हूं जिसके इस्तेमाल से शरीर में होने वाले सारे दर्द, जैसे कि जोड़ों का दर्द, घुटनों का दर्द, पीठ व कमर दर्द, शरीर की अकड़न जकड़न या शरीर में किसी भी तरह का सूजन हो, इन सभी समस्याओं में आपको आराम मिलने लगेगा। इसके साथ ही इस घरेलू औषधि के इस्तेमाल से बैड कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम, नसों में blockage, heart problem, blood circulation अच्छे से ना होना, कब्ज, गंदा खून, गाढ़े खून की समस्या में भी फायदा मिलेगा। दोस्तों, यह इफेक्टिव औषधि है मेथी दाना और सौंफ। मेथी दाना के बारे में तो आप अच्छी तरह से जानते होंगे, यह मेडिसिनल प्रॉपर्टीज से भरपूर होती है। इसके अंदर विटामिन्स और मिनरल्स भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। इसके अलावा मेथी दाने को वातनाशक के रूप में जाना जाता है। जी हाँ, जो आपके जोड़ों में, घुटनों में दर्द की समस्या है, सूजन की समस्या है, नसों में ब्लॉकेज की प्रॉब्लम है, इन सभी समस्याओं में ज़बरदस्त काम करता है। और साथ साथ में दोस्तों, ये शुगर को भी कंट्रोल करने का काम करता है। तो यहाँ पर आपको सौंफ और मेथी के अलावा एक और रेमेडी बताऊंगा जो वात रोग, जॉइंट पेन, ब्लॉकेज में फ़ायदा देगा। लेकिन इन दोनों ही औषधियों को लेना कैसे है, खास करके इस गर्मी के दिनों में, यह जानना भी बहुत ही ज़रूरी है ताकि आपको इसके सारे फ़ायदे मिल सके और गर्मियों में आपको इसका नुकसान ना हो। क्योंकि बहुत सारे लोग क्या करते हैं, मेथी का पाउडर बनाकर फांके लेकर खा जाते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। यह शरीर में कोई असर नहीं होने देता। या फिर मेथी खाने के जस्ट बाद चाय पी लेते हैं, इससे भी मेथी दाने का असर बिल्कुल खत्म हो जाता है। तो ऐसी गलती आप ना करें। आपको जो तरीका बता रहा हूँ, इस तरीके से आप इस गर्मी के मौसम में इस्तेमाल कीजिएगा और देखिएगा पंद्रह से बीस दिनों के अंदर आपको फ़र्क महसूस होने लगेगा। इसके लिए क्या करना है, आपको आधा चम्मच मेथी दाना और आधा चम्मच सौंफ लेना है, मोटी वाली सौंफ लेना है। देखिए इस तरह का घर पर खरल होगा तो खरल में डालकर आपको कूट लेना है। यदि खरल नहीं है तो आप किसी भी तरीके से इसे पीस लीजिए, कूट लीजिएगा। देखिए इस तरह से आपको बिल्कुल बारीक कूट लेना है और इन्हें एक कप पानी के अंदर भिगोकर रात भर के लिए छोड़ देना है। सुबह देखेंगे तो इन दोनों ही औषधियों का अर्क इस पानी में आ गया होगा। इस पानी को हल्का सा गुनगुना करना है, नहीं तो आप ऐसे ही सुबह सुबह खाली पेट पी सकते हो। अगर आप मेथी और सौंफ का पानी इस तरह से सुबह सुबह पीते हो तो आपको कौन कौन से फ़ायदे मिलते हैं, आइए फटाफट जानते हैं। दोस्तों, सबसे पहला फ़ायदा इससे ये होगा कि इससे आपका डाइजेशन अच्छा होगा। कब्जे की समस्या रहती है, पेट ठीक से साफ नहीं होता है, तो सुबह इसे पी लेने से पेट अच्छे से साफ होना शुरू हो जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं कि एक दो दिन में आपको फ़ायदे दिखेगा, आपको इसे छः से सात दिनों तक रेगुलर लेना होगा, फिर आप देखोगे कि आपका पेट भी सुबह सुबह अच्छे से साफ होने लग जाएगा। पहला फ़ायदा इससे ये मिलेगा। दूसरा फ़ायदा ये मिलेगा कि शरीर में होने वाले सूजन है ना, उसको ये दूर करने वाला है। ये खून के अंदर कोलेस्ट्रॉल को नहीं बढ़ने देगा। अगर खून के अंदर कोलेस्ट्रॉल बढ़ रहा है तो आप मेथी दाना और सौंफ का सेवन करेंगे तो यह कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल में आ जाएगा, यानी बैड कोलेस्ट्रॉल शरीर में नहीं बढ़ेगा।
अब कुछ लोग ऐसे होते हैं जो लगातार रिफाइंड तेल का इस्तेमाल कर रहे होते हैं, जिसकी वजह से उनकी सेहत ज़्यादा ख़राब रहती है, काफ़ी सारी बीमारियों से घिरे रहते हैं। दोस्तों, अगर आप रिफाइंड तेल को अपने शरीर में से असर को दूर करना चाहते हैं तो वीक में एक से दो बार आपको मेथी और सौंफ का पानी पीना चाहिए। इसके अलावा ज़्यादा रिफाइंड तेल खाना, ज़्यादातर बाहर का खाना खाने से शरीर में बैड कोलेस्ट्रॉल बहुत तेज़ी से बढ़ने लगता है। इसके साथ साथ वात रोग घेर लेते हैं, यानी जोड़ों में, घुटनों में होने वाला दर्द इस तरह के गलत खान पान के कारण होता है, है ना। तो मेथी वात से संबंधित बीमारियों के लिए बहुत ही अच्छी औषधि होती है। इससे जो जॉइंट पेन, नी पेन कर रहा है उसमें फ़ायदा देगा। मेथी और सौंफ के अगले फ़ायदे की बात करें तो ये ब्लड प्रेशर को नॉर्मल रखते हैं, यानी कि अगर आपको हाई बीपी की समस्या है तो भी आपको नियमित मेथी दाने का सेवन इस तरह से सौंफ के साथ करना चाहिए। इसके अलावा आयुर्वेद में मेथी को शुगर कंट्रोल करने वाला औषधि बताया गया है। अगर आपको डायबिटीज है या फिर आपके परिवार में किसी भी सदस्य को डायबिटीज़ है तो मेथी और सौंफ का ये उपाय उनको जरूर बताइएगा। इसके अलावा मैं एक और औषधि बता रहा हूँ जिसका आपको सेवन करना है। देखिए, यह दोस्तों गार्लिक यानी लहसुन है ना। लहसुन का इस्तेमाल तो आप खाने में ज़रूर करते होंगे, लेकिन जिस तरह से मैं बता रहा हूँ इस तरह से सिर्फ दो कली लहसुन रोज़ाना खाना शुरू करेंगे ना तो बड़ी से बड़ी असाध्य बीमारियों को ये ठीक करने की क्षमता रखता है। लेकिन आपको रेगुलर लेना होगा, तभी आपको इसके फ़ायदे दिखेंगे। दो कली लहसुन दवाई की तरह खाना शुरू कीजिए। क्या करना आपको, दो कली लहसुन को लेना है और इसे किसी भी तरीके से ज़्यादा नहीं कूटना है, बस एक दो बार कूट लीजिए ताकि ये पेट के अंदर अच्छे से जा सके। कूटे हुए लहसुन को मेथी और सौंफ के पानी के साथ आपको ले लेना है। जी हाँ, इन औषधियों को सुबह के समय खाली पेट ही लेना है। बस एक नियम अपना लीजिए, पंद्रह से बीस दिन तक करके देखिए, आपको फ़र्क खुद में महसूस होगा। वैसे लहसुन का इस्तेमाल सुबह सुबह खाली पेट पूरे साल तक कर सकते हो, कोई नुकसान नहीं करता। सिर्फ दो कली करना है, इससे ज़्यादा मात्रा में नहीं लेना है। तो इससे आपको बताया गया सारे के सारे फ़ायदे मिलेंगे और बहुत ही जल्दी आपको खुद में महसूस होने लगेगा कि हाँ भाई फ़ायदे मिल रहे हैं। अब कई लोग ऐसे हैं जिनका खून साफ नहीं रहता, खून गंदा हो गया है, जिस वजह से उनके चेहरे पर पिंपल्स आते हैं या फिर नसों के अंदर ब्लॉकेज आने लगती है, ब्लड सर्कुलेशन सही से नहीं हो पा रहा होता है, तो भी आप रोज़ाना इस तरह से सौंफ और मेथी वाले पानी के साथ लहसुन का सेवन कर सकते हैं। यह औषधियाँ बैड कोलेस्ट्रॉल को शरीर से बाहर करने के साथ साथ ट्राइग्लिसराइड को भी शरीर से बाहर कर देती है। इसके अलावा दोस्तों सौंफ और मेथी दाना और साथ में लहसुन आपस में जब मिलते हैं तो यह एक ऐसी पावरफुल औषधि बन जाती है जो पूरे शरीर को डिटॉक्स करने का काम करती है। तो इन औषधियों को लेने से आपको किसी भी प्रकार का कोई भी नुकसान नहीं होगा। हालांकि अगर आप पित्त के रोगी हैं, पित्त की समस्या हमेशा रहती हो तो आपको यहाँ पर मेथी का इस्तेमाल नहीं करना है, ठीक है। ध्यान से, पित्त मतलब आपको एसिड बनता हो बहुत ज़्यादा, खाना खाने के बाद आपको वोमिट जैसा फील होता हो, है।
पेट में बहुत ज़्यादा गर्मी रहती हो तो आपको मेथी का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना है। हाँ, आप सौंफ का सेवन कर सकते हैं। सौंफ आपके लिए किसी अमृत से कम नहीं है। पित्त रोगियों के लिए सौंफ रामबाण औषधि है। तो सौंफ की चाय बनाकर पी सकते हो, रात को सौंफ भिगोकर सुबह उसका पानी पी सकते हो, इससे पित्त आपका बैलेंस में रहेगा। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप इस वीडियो से संबंधित कुछ और पूछना चाहते हैं, जानना चाहते हैं तो कमेंट कीजिएगा, मैं इसका रिप्लाई आपको जरूर दूंगा। मिलता हूं अगले वीडियो में, धन्यवाद।